तभी मेरा संकल्प था कि मैं दुनिया को बता के रहूंगा कि जल संकट का भी समाधान हो सकता है। मैंने दशकों से लटके पड़े सरदार सरोवर डैम का काम पूरा करवाया। Gujarat में सौनी योजना शुरू हुई, जहां पानी की अधिकता थी वहां से पानी जल संकट वाले इलाकों में पहुंचाया गया। विपक्ष के लोग तब भी हमारा मजाक उड़ाते थे कि पानी के जो पाइप बिछाए जा रहे हैं उनमें से हवा निकलेगी, हवा। लेकिन आज Gujarat में हुए प्रयासों के परिणाम सारी दुनिया के सामने हैं। Gujarat की सफलता, Gujarat के मेरे अनुभव मुझे ये भरोसा दिलाते हैं कि हम देश को।